So hello everyone, Badshai trading guru में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते। सो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को रिवर्स पैटर्न सिखाऊंगा। इस वीडियो को कंप्लीट होते होते दोस्तों आप किसी भी स्टॉक इंडेक्स का रिवर्स मतलब टॉप कहां पर बना है, मार्केट बॉटम कहां पर क्रिएट कर रहा है, मार्केट कहां से अपनी ट्रेंड को चेंज कर रहा है, ऊपर आते आते कब मार्केट नीचे आएगा, नीचे आते आते मार्केट कब घूम के ऊपर आ जाएगा, मार्केट अभी ऊपर आ जा आ रहा है, मैं कब जाके सेल करूं, मार्केट की टॉप कहां पर बनने वाला है, मार्केट की बॉटम कहां पर बनने वाला है। ये जो सवाल आपकी माइंड के अंदर आते हैं ना, इस सवाल का एकदम बेहतरीन स्ट्रेटजी लेकर आया हूं इस सवाल को एकदम खत्म करने के लिए, ठीक है ना। तो ये जो स्ट्रेटजी मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं totally pure price action strategy होने वाला है। इसके अंदर मैं कोई भी trend line, moving average, RSI ये सारे चीजों को यूज नहीं करने वाला हूं। सिंपली मैं आप लोगों को थ्री स्टेप बताऊंगा, प्राइस एक्शन का थ्री स्टेप। इसी थ्री स्टेप को अप्लाई करते हुए किसी भी स्टॉक और इंडेक्स का टॉप बॉटम ट्रेंड चेंजिंग ये सारे चीजों को दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो। ओके, फर्स्ट इसके लिए आप लोगों को समझना पड़ेगा ट्रेंड लाइन। I hope आप लोगों को ट्रेंड लाइन के बारे में ऑलरेडी मालूम है। तो इसके लिए फर्स्ट आपको ट्रेंड लाइन की जो ब्रेकआउट इसको आपको समझना पड़ेगा। जैसे आप लोगों को मैं इस चार्ट के अंदर दिखाऊंगा, ये चार्ट अभी आप लोग देखो कि मैं बैंक निफ्टी के चार्ट के अंदर दिखा रहा हूं और यहां पर मैं वन डे का टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूं, ठीक है ना। सो वन डे का टाइम फ्रेम यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ और कहने के आप कह सकते हो ये मार्केट के एक तरह का टॉप बनाए, ठीक है ना। तो अभी हम लोग इसको आइडेंटिफिकेशन करेंगे, क्या हम लोग इसको टॉप मान सकते। तीन फॉर्मूला यहां पर बताऊंगा दोस्तों, तीन फॉर्मूला बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोगों को समझना पड़ेगा इस फॉर्मूला की इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। सो यहाँ पर फर्स्ट आप लोगों को मैंने क्या बोल के रखा है, आप लोगों को ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। ओके, जैसे आप लोगों को मालूम है ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने का सिंपली लॉजिक होता है, आपको स्विंग लो को लेके मैच करना है। मैं यहाँ पर दो हॉरिजॉन्टल लाइन को यहाँ पर ट्रेंड लाइन को यूज कर रहा हूँ जस्ट क्लैरिटी के लिए, ठीक है ना। सो यहाँ पर आप लोग देखोगे मैंने ये दोनों स्विंग लो को लेके एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर मैंने ड्रॉ कर दिया है। सो फास्ट यहाँ पर आप लोगों को देखना पड़ेगा ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट। अगर आप डाउन साइड की देख रहे हो तो स्विंग हाई और अगर आप अपर साइड को देख रहे हो तो स्विंग लो। जैसे आप लोग देखोगे मैं यहाँ पर अपर साइड के लिए देख रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर स्विंग लो लेकर रखा है। तो फास्ट आपको देखना पड़ेगा ट्रेंड लाइन की ब्रेकआउट होना चाहिए, इस मस्ट, ठीक है ना। सो यहाँ पर अभी आप लोग देखोगे, सो यहाँ पर मैं मार्क भी करूंगा। सो अभी आप लोग देखोगे जो हम लोगों का फास्ट फॉर्मूला है कि ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेकआउट करना चाहिए, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे फास्ट फॉर्मूला यहाँ पर मैच हो रहा है, ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेकआउट किया। हम लोगों की जो नेक्स्ट फॉर्मूला होना चाहिए दोस्तों रिटेस्ट। मार्केट जहां पर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे ना, ब्रेक करने के बाद मार्केट को अभी रिटेस्ट का मैं आप लोगों को मतलब भी एक्सप्लेन करता हूँ, रिटेस्ट क्या होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप लोग देखोगे मार्केट इस ट्रेंड लाइन को रिजेक्शन करते करते हुए करते हुए अपर साइड की मोमेंटम किया, उसके बाद इस ट्रेंड लाइन को मार्केट एक बार ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद मार्केट अगेन इसी ट्रेंड लाइन को, मतलब जो सपोर्ट था वो रजिस्ट्रेशन बन गया। अगर मैं सिंपली वर्ड में बोलूं, जो सपोर्ट था वो मार्केट का रजिस्ट्रेशन बन गया। यहाँ पर मैं साइड में ड्रॉ करके दिखाऊंगा तो आप लोगों को ज्यादा समझ में आएगा। एक ट्रेंड लाइन है, इसी ट्रेंड लाइन को रिजेक्शन करते हुए करते हुए मार्केट ऊपर आ रहा है। मेरा व्यू क्या है, अगर मार्केट ट्रेंड लाइन को चेंज करेगा, रिवर्स पैटर्न को समझना है तो रिवर्स पैटर्न को समझने के लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होना मस्ट। तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन तो ब्रेकआउट कर दिया, हम लोगों की जो फास्ट फॉर्मूला है, फास्ट फॉर्मूला यहाँ पर मैच हो रहा है। सेकंड फॉर्मूला, नंबर टू फॉर्मूला यहाँ पर क्या है, नंबर टू फॉर्मूला होता है दोस्तों, इसी ट्रेंड लाइन को मार्केट एक बार रिटेस्ट करेगा। जैसे यहाँ पर आप लोग देखोगे मार्केट एक बार यहाँ पर रिटेस्ट कर रहा है, तो हम लोगों की सेकंड फॉर्मूला भी यहाँ पर आप लोगों को मैं चार्ट में लेके जाके दिखा रहा हूं। यहाँ पर जो हम लोगों की सेकंड फॉर्मूला है दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देखो सेकंड फॉर्मूला यहाँ पर मैच कर रहा है। फर्स्ट फॉर्मूला यहाँ पर लेवल को ब्रेकआउट किया, सेकंड फॉर्मूला मार्केट इसी लेवल को मार्केट एक बार रिटेस्ट कर रहा है, मतलब अगेन इसको एक बार रिटेस्ट कर रहा है। ये जो सपोर्ट था, जिस लेवल को, जिस ट्रेंड लाइन को मार्केट सपोर्ट बनाते बनाते मार्केट ऊपर आ रहा है, उसी लेवल को मार्केट एक बार रीचेकिंग करेगा, मतलब इसको तोड़ेगा और उसके बाद इसको एक बार रिटेस्ट करना चाहिए। हाँ, एग्जैक्ट इसी लेवल को टच ना करे तो भी चलेगा, इस लेवल के आसपास एक बार उसको आना चाहिए, मतलब एक पुल बैक आना चाहिए, ठीक है ना, जिसे हम लोग नॉर्मल लैंग्वेज में कहते हैं। ओके, सो यहाँ पर आप लोग देखोगे जो हम लोगों का नंबर टू फॉर्मूला है वो भी यहाँ पर मैच हो रहा है। उसके बाद दोस्तों हम लोगों का नंबर जो थ्री फॉर्मूला है, एक बार सपोर्ट लेना चाहिए उसका। जो आप लोग यहाँ पर देखोगे जो स्विंग लो है, उसका जो फास्ट स्विंग लो होगा उस लो को मार्केट एक बार ब्रेक डाउन करना चाहिए, जैसे यहाँ पर किया है। मैं आप लोगों को चार्ट में जाके दिखाऊंगा जिससे आप लोगों को और भी ज्यादा क्लैरिटी होगा। ओके, सारे चीजों को मैं रिमूव करता हूँ, सारे चीजों को मैं रिमूव कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर मेरा जो फास्ट फॉर्मूला क्या था कि एक ट्रेंड लाइन, ओके, तो यहाँ पर मैं ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ। उसके बाद मेरा फास्ट फॉर्मूला क्या है, ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना चाहिए, ट्रेंड लाइन को एक बार ब्रेक किया। सेकेंड फॉर्मूला क्या है कि इस ट्रेंड लाइन को एक बार मार्केट रिटेस्ट करना चाहिए, तो सेकेंड फॉर्मूला भी यहाँ पर रिटेस्ट किया। अभी है जो स्विंग लो, ये जो स्विंग लो वाला है, इसका जो प्रीवियस स्विंग लो मतलब लास्ट जो स्विंग लो है उसको आप लोगों को यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन देके इसको ड्रॉ कर लेना है, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। ये हॉरिजॉन्टल लाइन देके आपको ड्रॉ कर लेना है। इसका लाइक लास्ट स्विंग लो है, इस ये हम लोगों का नंबर थ्री फॉर्मूला है। नंबर थ्री फॉर्मूला ये होना चाहिए दोस्तों कि इसका जो लास्ट स्विंग लो है उस लेवल को मार्केट ब्रेक डाउन कर देना चाहिए। जैसे यहां पर आप लोग देखोगे एग्जैक्ट इसी लेवल को मार्केट ब्रेक डाउन कर दिया, तो इसका जो सीधा मतलब ये हो जाता है कि मार्केट का ट्रेंड, मार्केट का ट्रेंड चेंज हो गया। आप लोग इसको ये कह सकते हो कि मार्केट का साइकिल चेंज हो गया। आप लोग बोलते हो ना कि सर कैसे समझे मार्केट की साइकिल चेंज हो गया है, कैसे समझे कि मार्केट की ट्रेंड चेंज हो गया है, तो मैं आप लोगों को बहुत ही इजी एंड सिंपली लैंग्वेज में थ्री स्टेप के जरिए बता रहा हूं। थ्री स्टेप को अगर आप स्कैन करोगे तो किसी भी स्टॉक इंडेक्स का आप ट्रेंड चेंज का जो इंडिकेटर है वो आप आराम से कर सकते हो। चलिए इसका और एक एग्जाम्पल मैं दिखाता हूं जिससे आप लोगों को और ज्यादा क्लैरिटी आएगा। सो जैसे यहाँ पर अभी आप लोग देखोगे मार्केट तो अभी टोटली डाउन ट्रेंड के अंदर आ गया है। तो डाउन ट्रेंड के अंदर आ जाने के बाद क्या डाउन ट्रेंड के अंदर हम लोग किस तरह से आइडेंटिफिकेशन करें। अगर हम लोग ये स्विंग लो को ले ले, मैं मार्क करूंगा ये स्विंग लो को लेके मैं एक डाउन ट्रेंड को लगाया और जैसे मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन करके रखा है इस लेवल को ब्रेकआउट किया, मेरा फर्स्ट फॉर्मूला यहाँ पर मैच हो रहा है। सेकंड फॉर्मूला इस लेवल को एक बार रिटेस्ट करना चाहिए, ठीक है ना। इसको मैं डबल लाइन ले लेता हूं जिससे आप लोगों को ज्यादा क्लैरिटी आएगा, ठीक है ना। तो ये आप लोग देखो इस लेवल को इस तरह से मार्केट रिटेस्ट कर रहा है। रिटेस्ट का मतलब ये नहीं होता है कि एकदम हुबहू इस लेवल को टच करना पड़ेगा, नहीं, इस लेवल का एटलीस्ट इस तरह के राउंड एक ब्रेक करने के बाद इस तरह के एक राउंड फिगर बनाए, ये जो राउंड दिखा रहा हूं ना, राउंड बनाए, तो ये राउंड बनाना चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर आप लोग देखोगे मार्केट ने एक राउंड बनाया, उसके बाद आपको देखना पड़ेगा जो इसका प्रीवियस स्विंग लो है, मतलब ये वाला जोन प्रीवियस स्विंग लो, इस लेवल को ब्रेक कर देना चाहिए। जैसे इस लेवल को ब्रेक करेगा दोस्तों आपको यहां पर बाई ट्रिगर हो जाना चाहिए और आपकी माइंड के अंदर ये व्यू होना चाहिए कि मार्केट का जो ट्रेंड, वो मार्केट का ट्रेंड यहां पर चेंज हो चुका है। मार्केट जो डाउन ट्रेंड के अंदर चल रहा तो डाउन ट्रेंड चेंज करके कंप्लीटली मार्केट एक बाइंग साइड की ट्रेंड के अंदर अभी एंट्री कर चुका। अभी आप लोग देखो जिस तरह से यहां पर हम लोग एंट्री लेते मार्केट के अंदर इतना बड़ा मोमेंटम को हम लोग आराम से कैच कर लेते। तो मैंने आप लोगों को आज की इस वीडियो के अंदर प्राइस एक्शन का कंप्लीटली थ्री स्टेप बताया, जिस थ्री स्टेप को यूज करती हो आप स्टॉक, इंडेक्स, फ्यूचर, किसी भी स्टॉक के अंदर आप ट्रेंड चेंज, साइकिल चेंज की आइडेंटिफिकेशन कर सकते हो without any indicator, completely price action based strategy. जैसे यहां पर मैंने कुछ मार्क करके रखा है आप लोगों को समझाने के लिए। जैसे आप लोग देखोगे मैं मारुति का यहाँ पर लेकर रखा है, वन डे के चार्ट के अंदर देख रहा हूं। जैसे यहाँ पर आप लोग देखोगे मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। फास्ट मेरा फॉर्मूला क्या है, फास्ट फॉर्मूला के ट्रेंड लाइन को इसको ब्रेक कर देना चाहिए कंप्लीटली। एक यहाँ पर फास्ट फॉर्मूला यहाँ पर मैच हो रहा है। सेकंड फॉर्मूला यहाँ पर ये होना चाहिए कि इस लेवल को मार्केट एक बार रिटेस्ट करना चाहिए, तो सेकंड फॉर्मूला भी दोस्तों यहाँ पर मैच हो रहा है। हम लोगों का नंबर थ्री जो फॉर्मूला है दोस्तों, इसका जो लास्ट स्विंग लो है उस लेवल को मार्केट ब्रेक डाउन कर देना चाहिए। तो कंप्लीट थ्री फॉर्मूला यहाँ पर एक्टिव हो गया, मारुति का ट्रेंड यहाँ पर चेंज हो गया और मार्केट एक बहुत ही बेहतरीन डाउनफॉल की मोमेंटम देखने को मिला मारुति के अंदर। आप लोगों को यहाँ पर मैं कैलकुलेशन करके दिखाऊं कि कितना पॉइंट को यहाँ पर देखने को मिला, 2925, 42% की जो मोमेंटम यहां पर हम लोगों ने कैच कर लिया। अगेन आप लोग देखोगे जब मार्केट की ट्रेंड चेंज हो रहा था, मतलब डाउन ट्रेंड से एकदम बाइंग साइड की ट्रेंड के अंदर मार्केट एंट्री ले रहा था, तो सिंपली यहां पर मैंने स्विंग हाई को लेके मैच किया, मार्केट ने यहां पर एग्जैक्ट जो हम लोगों का फास्ट फॉर्मूला है यहां पर लेवल को ब्रेक किया। सेकंड फॉर्मूला है मार्केट ने एकदम you zone बनाया, जैसे मैंने आप लोगों को बोल के रखा है। सो सेकंड फॉर्मूला यहां पर मैचअप हो रहा है। नंबर थ्री फॉर्मूला जो लास्ट स्विंग लो है दोस्तों, इसको ये है लास्ट स्विंग जो लो है दोस्तों, लास्ट स्विंग लो को आप लोग यहाँ पर देखोगे, लो नंबर थ्री है। लास्ट स्विंग को मार्केट ने यहाँ पर ब्रेक किया। जैसे यहाँ पर मार्केट ने लास्ट स्विंग को ब्रेक किया, हम लोगों का बाई ट्रिगर हो गया। और अभी आप लोग देखोगे कंप्लीटली मारुति एक बाइंग साइड की ट्रेंड के अंदर एंट्री कर चुका है। यहां से लेके यहां तक आप लोगों को दिखाओ तो 2146 अराउंड 38% की मोमेंटम को हम लोगों ने यहां पर कैच किया। Complete price action, complete three step वाला स्ट्रेटजी मैंने आप लोगों को बताया, एक्सप्लेन किया। दोस्तों अगर आप लोगों को इस वीडियो को अच्छा लगे तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना। अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, अगर आप लोग इस तरह की सिंपली लैंग्वेज के साथ प्राइस एक्शन की और भी सारे स्ट्रेटजी चाह रहे हो और भी सारे चीजों को ईजी लैंग्वेज के अंदर सीखना चाह रहे हो तो डेफिनेटली दोस्तों आप कमेंट करके बताना कि वीडियो को कैसा लगा और आप लोग इस तरह की वीडियो की और रिक्वायरमेंटेशन रखते हो कि नहीं रखते हो। Okay, thank you so much for watching this video.
ठीक ठीक।